राजस्थान के कोटा में लगातार बच्चे सुसाइट कर रहे हैं आठ महीने में 24 बच्चे सुसाइट कर चुकि हम फिलाल कोटा के तलवंडी के राधा कृष्ण टेंपल में हैं जहां कुछ बच्चों से बादसीत करेंगे कि आखिर उन्हें क्यों लगता है आप बहुत सार पड़ी है पैरेंट्स के बारे में सोचना और अभी इतनी उमर भी नहीं हुई है कि मतलब यह डिसीजन लेना चाहें आपको क्यों लगता है बच्चे ऐसा कदम क्यों उठा लेता है और जैसे कि मैं नेट से हूँ तो मैं इसको बता सकते हूँ हम लोगों को बहुत जादा बैटेंड जाता है क्योंकि कॉमिटिश बहुत जादा है एंड और अरञाओँ 25 लक स्टुडेंस एक बार में बैटेंगाने ध्ट रीक्जाम में तो कॉमिटिश तौर्ड़ी शैशन महीं होता है क्योंकि बहुत जादा बच्चे होते हैं और सीट्स बहुत कम होती है इसलि एक्जाम से उसको भी हम दे सकते हैं, लेकिन ऐसा करना मेरे साफ से बिल्कुल गलता है आपको क्या खेलने कूदने का टाइम मिलता है और बच्चों की तरह कि आप लोग भी मुवीज वगेरा देखने जाते हैं, कितने घंटे पढ़ाई करते हैं? हाँ हाँ मुवीज वगेरा सब देखने जाते हैं, कितने घंटे पढ़ाई करते हैं हम जे घंटे तो करते ही हैं और ये करना ही चाहिए तो बच्चे जो सुसाइड जो है जो जो बच्चे सुसाइड अटेम्ट करें उनको लगता है कि वो ठीक है क्यों ऐसी नोबता है नहीं ऐसा करना ही नहीं चाहिए क्योंकि उनको अपने पैरेंट्स की सोचना चाहिए और पैरेंट्स की जब तक नहीं सोचेंगे तो आप उनके सपने पूरे करना है अपने सपने पूरे करना है तो हमें ये कदम नहीं उठाना चाहिए इससे अच्छा हमें सॉलूशन करना चाहिए उसका तो ये गलत है मेरे लिए तो और नहीं करना चाहिए देखिए अभी भी कुछ बच्चे जो है वो अपने मन की बात लिख रहा है यहां पर हम बाचीत करेंगे आप क्या लिखे रहें दिवार के बास वही अपने मनुकामना मनुकामना वही सेलेक्शन होने का क्य और दिव्यान सग्रवाल प्रेसर बहुत जादा है इक यह कोटा बच्चे बहुत सुशाइट कर रहे हैं मतलब लाइटली है जैसे कई लोग घरवाले के प्रेसर से और प्रेसर मिलता है नहीं दो उधर से कोचिंग वागेरा से जादा स्ट्रेस ले लेते हैं पढ़ने का त मतलब अच्छा गॉवर्मेंट कॉलिज मिल जाए अगर मानिये खुदाना कहासता कर नहीं मिलता है तो क्या हो जाता है कि मतलब मिलता है कुछ और कर लेंगे उसमें जरूरी नहीं है कि सिर्फ यही करना है लाइफ तो बहुत जो अब इस बच्चे सुसाइट कर चुके हैं इस आपको लग रहा है ठीक है जो सुसाइट वगयरा नहीं वो गलत है सिर्फ इसी में लाइफ थोड़ना है लाइफ तो बहुत लंबी है और पीछे भी तो घर वाले भी तो है ऐसा थोड़ना है कि सर्फ यह जो दिवार पर लिख रहा है मुझे अच्छे से विद्धिया लेकिन ना उतमाफ करते हैं घर वाले बोलते हैं कोई दिक्कत निया कुछ भी ले लेंगे फ्रेसर बस नहीं लेना है अच्छे से पढ़ना है बस आपना 100% देना है सलेक्शन हो और वो ना हो कोई दिक्कत निया है कि हम कुछ और बच्चों से भी बातचीत करेंगे यहां प इसको लग रहा है कंसिस्टेंसी में कमी आ रही है जी मैं कहीना कहीं उतना नहीं देश पा रही हूं जितना देना चाहिए सबी आपे 14-15 घंटे पढ़ते हैं मैं उतना नहीं पढ़ पारियों तिस इता घंटे बारस घंटे जा गंटे बहुत होता है तो पर यहां कॉम्पे अगर अधर इतना क्या है सजो कुछिंग का तनाव है अगर नहीं होता है अगर आगर नहीवा है भी यह वह फिन जुछ रागों के छोच्छय करें कि हो जाएं तो है कई लोग जो पचसे सुस्टराbled करने प्रेशर मा को नहीं करना चीए अहां वो नहीं करना चाहिए उतना प्रेशर क्या लेना कोशिश करो हो रहा है तो ठीक है अगर नहीं हुआ तो फिर बहुत सार जिंद्गी भी बहुत लंबी है तो बहुत कुछ और कर सकते हैं दूसरा चीज में इतना ही हार्ड वर्क लगाओ जहां अपना capability है तो वहां पर ह हो जाएगा तो इस साल में ट्राइब करूंगे अपना पूरा 100% की नहीं हुआ तो मैं किसी और फिल्ट में चली जाओंगे उमीद हमेशा रखनी चाहिए यहां देखिए एक और बच्चा है जो आपर वो भी अपनी मन की बात जो है वो लिक रहे हिमत मांग रहा है अभी श हिमत की कहां कमिया रही है अपको पयू हिमत की खूल क दुरू क उससे अच्छा वह हो ताकि माबाप मर जाते हैं वह सोच रहे हैं कि क्या ऐसा कर देख मेरे बच्चे को मरना पड़ा है। जो आप बच्चे जो लगाटार जो नीट के तैयारी कर रहे हैं इसा क्या है तनाव क्यों और तनाव लेकर कुछ फाइदा है। यहां सिर्फ पढ़ाई का महौल है क्योंकि यहां सिर्फ इस्ड्यूट है होस्टल है जो कि बच्चा कभी अपने फैमिली के पास जब उड़ाता तो ऐसा इतना कुछ देखता नहीं हां कि एक्दम से महौल जिंद की सब चेंज हो जाता है। आप देखिए तो अभी भी लगातार बच्चे जो है वो अपनी मन की बात यहां लिख रहे हैं। लेकिन हम आपको देखिए आपके फ्रंट जो है वो गेट पर लेके चलते हैं और एक बार मैं निखिल से कहूंगा कि दिखाई कि यह जो आखिर यह जो दिवार जो है वो यहां पर राधाकृष्ण मंदिर है तलबंडी इलाके में जहां बहुत सारे विध्यारती रहते हैं और फिर से अच्छी खबरों के लिए जहां से बच्चे इंजिनियर्स बनते हैं आईटी जा रहे हैं इंटरनाशनल इंस्टिउशन जा रहे हैं देश का नाम रौशन कर रहे हैं ऐसी खबरे सुनने को मिलती है दुबारा ही वैसी खबरे सुनने को मिलेगी कैमरापरसर निक झाल झाल झाल